आज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ दादी और नानी के ज़माने की एक ऐसी रेसिपी जिसके ज़रिए आप अपने सभी प्रकार के जोड़ों के दर्द, कमर का दर्द, कंधे का दर्द, गर्दन का दर्द, घुटने का दर्द और शरीर की नसों में होने वाले दर्द को ठीक कर सकते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले अपनी गैस पे एक बर्तन को रख लेना है, छोटा सा बर्तन रखें। मेरे पास छोटा बर्तन नहीं है तो मैं इसलिए इस पैन को रख रहा हूँ और उसमें आपने लगभग लगभग आधी कटोरी सरसों का तेल, तिल का तेल या फिर गाय का घी डाल देना है। तीनों में से आपके पास जो भी उपलब्ध हो आप उसे यूज़ में लाएँ। उसके बाद आपने करना क्या है, एक अदरक का कच्चा टुकड़ा ऐसे ले लें और उसे बारीक बारीक कद्दूकस कर लें। अच्छे से इसको कद्दूकस कर लें। ये कद्दूकस किया हुआ अदरक आपने तेल में मिला देना है, ठीक है। उसके बाद आप चार से पांच दाने कपूर के ले लें और इनको पीस कर आप तेल में डाल दें, गरम तेल में, ठीक है। अब ये जो दवा हमने बनाई है, देखिएगा ये ऐसी जम गई है, तो अब हमने इसको घुटने के चारों तरफ ऐसे लगा देना है, ठीक। आपको इसको घुटने के चारों तरफ अच्छे से लगा देना है। इतनी दवा आपकी लगभग लगभग हफ्ते से दस दिन के लिए पर्याप्त हो जाएगी। तो ये दवा को ऐसे अपने घुटने के चारों तरफ लगा दीजिएगा, ठीक है। जो अभी तेल बनाना आपको बताया था कैसे कैसे करके घुटने की दवाई बनानी है, तो ऐसे बना के इसको आप घुटने के चारों तरफ अच्छे से लगा दीजिएगा। कुछ घुटने के पीछे वाली मसल्स पे भी लगा दीजिएगा तेल को अच्छे से, यानी कि घुटने के चारों तरफ आपने ये तेल लगा देना है, बहुत अच्छे से लगा देना है।
कोई बात बहुत अच्छे से इस तेल को आप लगा दीजिएगा घुटने के चारों तरफ। शरीर के जिस भी जोड़ में दर्द हो आप उस जोड़ में ये तेल लगा सकते हैं, चाहे नसों का दर्द हो चाहे जोड़ों का दर्द हो। यदि किसी को खांसी, जुकाम और सर्दी है, ठीक नहीं हो रहा है, तो ये वाला तेल आप छाती पे लगा के छाती को अच्छे से ढक लीजिएगा, ठीक है। अब जैसे हमने ये तेल घुटने पे लगा दिया, इसको अच्छे से आपने टिश्यू पेपर से या फिर किसी और कपड़े से पहले ऐसे ढक लेना है, ठीक। उसके बाद आपने गरम पट्टी ले लेनी है या पुराना सा कोई गरम कपड़ा हो आपके पास वो ले लेना है और घुटने के चारों तरफ आपने उस कपड़े को लपेट लेना है, पट्टी बांध देनी है आपने घुटने के चारों तरफ ये ऐसे, ठीक है। और इसे आपने कम से कम पाँच से छह घंटे के लिए अपने घुटने पे लगा के रखना है, या फिर रात को सोने से पहले लगा दीजिएगा और पूरी रात भर ऐसे ही रहने दीजिएगा। आप कुछ ही दिनों में आपका जाम घुटना, आपके घुटने का दर्द सब ठीक हो जाएगा, आपको ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन आपने इस उपचार को लगातार करना है, कम से कम 45 दिन आप लगातार करिएगा। हफ्ते से 10 दिन में ही आपके घुटने का दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा, आपके घुटने का जाम खुल जाएगा, घुटना सीधा होना शुरू हो जाएगा, घुटने की सूखी ग्रीस फिर से वापस आ जाएगी और आपके घुटने का गैप भी बढ़ जाएगा। लेकिन आपने बताए अनुसार ही उपचार करना है। जो जो चीजें मैंने बताई आपने वो सारी चीजें यूज में लानी है और ऐसे आपने उस बनाए गए तेल को प्रयोग में लाना है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंच सके। साथ ही साथ चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि अगला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए रखिएगा आप अपना और अपनी सेहत का ख्याल। जय हिंद, जय भारत।